आज की यह वीडियो BA BSc BCom के फर्स्ट ईयर के सेकेंड सेमेस्टर वाले स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करेंगे co-curricular यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में, ठीक है। तो आपको हर सेमेस्टर में ये अनिवार्य प्रश्न पत्र की परीक्षा देनी ही देनी होती है। तो आपको सेकेंड सेमेस्टर में first aid and health की परीक्षा देनी होगी। किस चीज़ की? फर्स्ट, ठीक है, F I R S T first aid and health की परीक्षा देनी होगी, ठीक है, जिसको हिंदी में बोलते हैं, क्या बोलते हैं, प्राथमिक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य, ठीक है। और ये जो पेपर पूरा का पूरा एमसीक्यू बेस पे होगा, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे। तो चलिए हम बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर, और साथ साथ में आपको मैं एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप लोग कम तैयारी करके भी आप लोग अच्छे खासे नंबर ला सकते हैं प्राथमिक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र में, को, co-curricular सब्जेक्ट में, ठीक है। तो आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि न्यूरॉन क्या होता है। तो न्यूरॉन के बारे में जानते हैं, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन इसी तरह आपको दिए जाएंगे। प्रश्न आता है तो कि ऊर्जा आधारभूत इकाई है, मतलब ऊर्जा की आधारभूत इकाई है, या फिर रेडियो और धर्मिता के दौरान निर्मुक्त कण है, न्यूट्रॉन के प्रतिकण है, क्या है। तो आपकी जानकारी के बता दें, न्यूरॉन जो होता है ये तंत्रिका तंत्र की आधारभूत इकाई या यूनिट होता है, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा। ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न इस वीडियो में पूरा देखेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। अगला प्रश्न कह रहा है कि जन्म के बाद मानव के किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता, मतलब कि जन्म के बाद मानव के किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन, किसी भी डिवाइडेशन नहीं होता है, वो कौन सा आपके अंदर का पार्ट है बॉडी का, ठीक है। तो उसको बोला जाता है तंत्रिका, जो कि आपके यहाँ पर होता है। कहाँ पर होता है? यहाँ पर, मतलब कि तंत्रिका तंत्र आपके जो बॉडी होती है उसी में, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि मनुष्य में मेरुदंड में कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती हैं। तो ध्यान रखेंगे, मनुष्य में मेरुदंड में जितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है उनकी जो संख्या है वो है इकतीस। ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। ओके, कौन सा होगा सही जवाब? ऑप्शन नंबर सा इकतीस। अगला है कि मस्तिष्क जिम्मेदार है किस चीज़ के लिए, मतलब मस्तिष्क का क्या कार्य होता है। तो मस्तिष्क का कार्य होता है सोचने के लिए होता है, हृदयगत नियंत्रण के लिए होता है, शरीर के संतुलन के लिए होता है, या फिर उपयुक्त में से सभी के लिए। तो आपके जानकारी के लिए बता दें, जो मस्तिष्क है ये आपके सोचने के लिए भी होता है, हृदयगत नियंत्रण करने के लिए भी होता है, शरीर के संतुलन, मतलब कि हर चीज़ का जो कंट्रोल है वो दिमाग के पास ही होता है, ठीक है। आपके बॉडी का पूरा कंट्रोल आपके दिमाग मस्तिष्क के पास होता है, ध्यान रखेंगे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, सही जवाब इसका द नंबर होगा, उपर्युक्त में से सभी। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य का मस्तिष्क कितने भागों में विभाजित होता है, कितने भागों में डिवाइड होता है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब, तीन भागों में डिवाइड होता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका है, इस बार भी आया है। पूरी उम्मीद है कि आपकी परीक्षा में फंस सकता है।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि सेरेब्रम किससे संबंधित है? जो सेरेब्रम होता है, सेरेब्रम ये आपके बॉडी में किससे संबंधित होता है? तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर सा, ये आपके मस्तिष्क यानी कि माइंड दिमाग से संबंधित होता है। ध्यान रखेंगे सा नंबर सही जवाब। अगला कि मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो मनुष्य के मस्तिष्क का जो सबसे बड़ा भाग होता है वो होता है प्रमस्तिष्क। इस बात को ध्यान रखेंगे। बा नंबर सही जवाब, मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार रिपीटेड भी है, तो इस बार भी उम्मीद पूरी फंसेगा फंसेगा। अगला प्रश्न है कि मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र जो है वो कौन है? तो मानव मस्तिष्क में जो बुद्धि का मुख्य केंद्र है वो है प्रमस्तिष्क, जिसको सेरेब्रम भी, ठीक है, सेरे, ठीक है, सेरेब्रम भी बोलते हैं, सेरेब्रम, ध्यान रखेंगे, बारह नंबर सही जवाब। अगला कि मानव शरीर के किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है? तो सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर आ, मस्तिष्क कोशिकाओं में ये सब होता है, मतलब कि सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है मस्तिष्क कोशिकाओं में, ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि प्रेरक कौशल मस्तिष्क के कौन से भाग के साथ संबंधित है? तो ये आपके जिस भाग के साथ संबंधित है वो है भाग आपका ललाट भाग, जिसको आ नंबर सही जवाब होगा, ललाट भाग होता है। अगला है कि मानव मस्तिष्क की कौन सी पाल श्रवण से संबंधित है? ठीक है, तो ध्यान रखेंगे भित्तीय, सॉरी, मानव मस्तिष्क की कौन सी पाल श्रवण से संबंधित है? तो वो है शंख पाली। ठीक है, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि मस्तिष्क का कौन सा भाग मोटर नियंत्रण में महत्वपूर्ण भूमिका या फिर महत्वपूर्ण रोल अदा करता है? तो ध्यान रखेंगे इसका जो नाम है वो है सेरेबेलम अनुमस्तिष्क। आ नंबर सही जवाब होगा। ध्यानपूर्वक समझ लीजिएगा, एक से दो बार तीन बार वीडियो देख लीजिएगा ताकि सभी प्रश्नों का उत्तर, सभी प्रश्न अच्छे से आपको समझ में आ जाएं। एक ही बार वीडियो देखने से, एक ही बार क्वेश्चन का आंसर तैयार करने से, वो चाहे लिखित हो चाहे ऑब्जेक्टिव हो, नहीं आता है, किसी को भी नहीं आता, आपको भी नहीं आएगा। ध्यान रखेंगे, दो तीन बार कम से कम वीडियो देखिए। अगला प्रश्न है कि मानव मस्तिष्क का कौन सा अंग निगलने और उगलने का नियामक केंद्र है? ठीक है, तो जो मानव मस्तिष्क का निगलने और उगलने का नियामक जो केंद्र है उसका नाम बताना है। ठीक है, तो उसका नाम है मेडुला। ठीक है, मेडुला अबलाम, ठीक है, अबला, अबलंग, ठीक है, अबलंगेटा, ठीक है, ठीक है, अबलांग गेटा। थोड़ा हार्ड नेम है तो प्रोनाउंसिएशन करने में प्रॉब्लम होती है आप सभी को होगी। प्रश्न है कि मानव शरीर में, ध्यान रखेंगे, मानव शरीर में वे नियंत्रण केंद्र कहाँ हैं जो भूख, पानी संतुलन तथा शरीर के तापमान को विनियमित करते हैं? ठीक है, तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सा, हाइपोथैलेमस, ठीक है, हाइपोथैलेमस में। अगला कि हमारे शरीर में मस्तिष्क का कौन सा भाग संवेगात्मक क्रियाओं को नियंत्रित करता है? तो उस भाग का नाम है, ध्यान रखेंगे, हाइपोथैलेमस है, ठीक है, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? तो प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण जो केंद्र है वो है, ठीक है, कशेरुक, ठीक है, कशेरुक रज्जु में। सही जवाब इसका स नंबर होगा। अगला कि मानव शरीर में श्वसन यानी जहाँ से सांस लिया जाता है उसका कार्य का केंद्र नियंत्रण कहाँ से होता है? तो इसका जो नियंत्रण है, कंट्रोल है, ठीक है, वो होता है मेडुला, ठीक है, ध्यान रखेंगे, मेडुला अबलांगेटा से, ठीक है, अबलांगेटा से। सा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि पीयूष ग्रंथ शरीर में किस स्थान पर स्थित होती है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ये मस्तिष्क के आधार में होती है, ध्यान रखेंगे, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि किस रोगी के जैविक मृत्यु का अर्थ निम्नलिखित में से उसके किस अंग के ऊतकों के मर जाने से है? तो अगर उस व्यक्ति का मान लीजिए मस्तिष्क मर गया तो सब चीज़ खत्म, सही जवाब सा होगा। अगला है कि हृदय की धड़कन की गति निम्नलिखित में से किससे बढ़ती है? तो हृदय की जो धड़कन की जो गति है वो बढ़ती है अनुकंपी तंत्रिका तंत्र से, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा बा नंबर, ध्यान रखेंगे। अगला है कि दांतों को मजबूत बनाने वाला तत्व कौन सा? तो आप सभी अच्छे से परिचित भी होंगे, दांतों को मजबूत बनाने वाला जो तत्व है या फिर इनमें से जो एक सही ऑप्शन है वो है कैल्शियम। अगला है कि पाचन तंत्र का अंग कौन नहीं है? तो पाचन तंत्र का एक प्रमुख अंग है वो नहीं है, जिसको बोलते हैं फेफड़ा, ठीक है, क्योंकि फेफड़ा तो भैया पाचन का कार्य होता नहीं, आहार, अग्नाशय, छोटी आंत, ये सब पाचन तंत्र के अंग है, फेफड़ा नहीं है। अगला प्रश्न है कि मनुष्य के मुंह में लार ग्रंथियां कितनी होती हैं? तो मनुष्य के मुंह में लार ग्रंथियों की जो संख्या होती है, जो लार आप लोग लेते हैं, ठीक है, उसी के बारे में पूछ रहा क्वेश्चन, उनकी जो संख्या होती है वही आपको बताना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। सही जवाब आ होगा, छः होती हैं। अगला क्वेश्चन कि लार रस में किण्वन पाया जाता है कौन सा? तो सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर सा, टाइलिन किण्वन पाया जाता है, सही जवाब सा होगा। अगला प्रश्न है कि टाइलिन नामक एंजाइम किस रस में पाया जाता है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो टाइलिन नामक जो एंजाइम है ये आपका लार जो होती है उसमें पाया जाता है, जो आप लोग लार लेते हैं, घूंट लेते हैं अंदर, ठीक है, उसी में पाया जाता है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि रेनिन नामक एंजाइम जो अमाशय में बनता है वो क्या करता है, कौन सी क्रिया करता है? तो रेनिन नामक एंजाइम जो है वो अमाशय में बनता है, जिसका जो कार्य करता है, जो क्रिया करता है, ठीक है, वो करता है दूध को फाड़कर उसकी प्रोटीन को अलग करता है। यही सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे, सा नंबर सही जवाब। अगला कि यकृत अतिरिक्त शर्करा को इस वस्तु में परिवर्तित कर देता है, किसमें परिवर्तित कर देता है? तो जो यकृत है वो आपका गुल, ठीक है, गुल, ग्लाइकोजन में, ठीक है, ग्लाइकोजन कोजन में परिवर्तित कर देता, ध्यान रखेंगे। यकृत तो आप लोग जानते होंगे, चलिए नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं, यकृत को हिंदी भाषा में कलेजा बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं? कलेजा। कुछ लोग लीवर जिगर भी बोलते हैं, ठीक है। तो सही जवाब कौन होगा? ग्लाइकोजन। आ नंबर। अगला प्रश्न है कि हमारे शरीर में मुंह से लेकर मल द्वार तक के मार्ग को क्या कहा जाता है, ठीक है। तो इस पूरे मार्ग को कहा जाता है, ध्यान रखेंगे, आहार नाल कहा जाता है। सही जवाब सा नंबर होगा, ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला है कि मुख, मुख में यानी मुंह में जिस पोषक तत्व का पाचन प्रारंभ हो जाता है वह कौन सा है, ठीक है, वो कौन सा एक प्रमुख पोषक तत्व है, तो उसका नाम है, आप ध्यान रखेंगे, कार्बोहाइड्रेट, जो कि खाने में पाया जाता है, चावल में ज़्यादा पाया जाता है। सही जवाब सा होगा। अगला कि अमाशय में स्रावित होता है, क्या स्रावित होता है? तो अमाशय में जो स्रावित होता है वो होता है हाइड्रो, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। सा नंबर सही जवाब। अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त की अग्न्यास, ठीक है, अग्न्यासिक रस में नहीं पाया जाता है क्या? तो अग्न्यासिक रस में जो नहीं पाया जाता है वो है टाइलिन। अगला है कि ग्रहण किए गए आहार के इस पोषक तत्व का पाचन मुख में प्रारंभ हो जाता है, तो वो कौन है? तो सही जवाब आप सभी को मालूम ही होगा, ठीक है भाई, वसा भी आ जाता है आपका, कार्बोहाइड्रेट भी आ जाता है, प्रोटीन भी आता है, इसलिए सही जवाब द होगा, उपर्युक्त में से सभी। अगला प्रश्न है कि दांत के मुख्य भाग कौन से हैं? तो दांत के मुख्य भाग जो है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वो है आपका ग्रीवा भी बोला जाता है और शिखर मूल, ये सब आपके दांत के मुख्य भाग हैं, ग्रीवा, शिखर मूल। सही जवाब दा होगा। अगला कि जठर रस निकलता है कहाँ से? तो जो जठर रस निकलता है ये आपका निकलता है अमाशय से, सही जवाब सा होगा, पेट में अमाशय होता है। अगला कि पित्त रस में एंजाइम पाया जाता है कौन सा? तो पित्त रस में एंजाइम पाया जाता है, इनमें से कोई नहीं, सही जवाब इसका होगा उपयुक्त में से कोई नहीं। अगला है कि ग्रसनी के बाद भोजन कहाँ जाता है? तो ग्रसनी के बाद भोजन आपका जाता है अमाशय में, सही जवाब सा नंबर होगा, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे। अगला है कि शाकाहारी जंतुओं में सेल्यूलोज का पाचन होता है कहाँ पर, किसके द्वारा? तो शाकाहारी जंतुओं में सेल्यूलोज का पाचन जो होता है वो होता है ठीक है, सीकम में जीवाणुओं तथा प्रोटोजोआ द्वारा, सही जवाब इसका दा होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि वसा का इमल्सीकरण किसके द्वारा होता है? तो ये जो होता है ये टाइलिन के द्वारा होता है, सही जवाब इसका दा नंबर होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि यह पदार्थ बड़ी आंत में अवशोषित होता है, वो कौन सा पदार्थ है? ठीक है, तो सही जवाब इसका होगा जल। जल जो है ये आपका बड़ी आंत में अवशोषित होता है, सही जवाब इसका हो जाएगा द नंबर। अगला कि पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है कहाँ पर या फिर कहाँ किसमें होता है? तो पचे हुए भोजन का जो अवशोषण होता है वो होता है छोटी आंत में, सही जवाब इसका सा नंबर होगा, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न आप लोगों को बता रहे हैं।
अगला है कि टाइलिन नामक टाइलिन नामक एंजाइम पाया जाता है कहाँ पर? तो टाइलिन नामक जो एंजाइम है वो पाया जाता है आपका लार रस में, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि रुधिर की शुद्धि शरीर के किस अंग में होती है? रुधिर आप लोग समझ रहे हैं, ब्लड ब्लड, ठीक है, तो किस अंग में होता है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, ये होता है फेफड़े में। सही जवाब सा नंबर, ठीक है। और एक मिनट एक मिनट, रुधिर की शुद्धि शरीर के किस अंग में होती है? तो ये फेफड़े में होती है, सही जवाब सही होगा। अगला है कि मनुष्य के शरीर में फेफड़ों की संख्या कितनी होती है? तो बहुत ही प्रमुख, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। तो मनुष्य में फेफड़ों की जो संख्या होती है वो होती है दो, ठीक है, आप सभी को जानते भी होंगे, सही जवाब सा होगा। अगला है कि श्वसन क्रिया का प्रमुख अंग कौन सा है? ठीक है, तो श्वसन यानी सांस लेने का जो प्रमुख अंग इन ऑप्शनों में से है वो है फेफड़े, ठीक है। श्वसन क्रिया का प्रमुख अंग, श्वसन क्रिया का प्रमुख अंग की बात हो रही, तो वहाँ पर सही जवाब आप लोग सही सेलेक्ट करेंगे, कौन सा? फेफड़े। अगला है कि स्वच्छावास प्रक्रिया में सहायक नहीं है कौन? तो सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर सा, वक्र जो है ये आपके स्वच्छा, ठीक है, वास प्रक्रिया में सहायक नहीं है, सही जवाब सा होगा। अगला है कि श्वसन क्रिया का या अंग श्वसन क्रिया और रक्त शुद्धि दोनों कार्य करता है, कौन सा ऑप्शन है? तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका सा होगा फेफड़े। फेफड़े श्वसन क्रिया का या अंग श्वसन क्रिया और रक्त शुद्धिकरण दोनों के लिए कार्य करता है, फेफड़ा, ध्यान रखेंगे सा नंबर सही जवाब। अगला कि प्राणवायु किसे कहा जाता है, जिससे आपका जीवन चल रहा है, जिससे आप सांस लेते हैं, तो प्राणवायु आप सभी जानते हैं ऑक्सीजन को बोला जाता है। ऑक्सीजन आप लोग लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड आप लोग निकालते हैं। फेफड़ों की संरचना होती है किससे? तो फेफड़ों की संरचना जो होती है ध्यान रखेंगे वो होती है स्पंजी एवं कोमल, ठीक है, बहुत ही एकदम नॉर्मल। अगला है कि फेफड़ों में वायु बाहर निकालने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो फेफड़ों से वायु बाहर निकालने की जो प्रक्रिया होती है इसको बोला जाता है निश्वासन। बा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि हीमोग्लोबिन किसमें सहायक होता है? तो आप सभी जानते भी होंगे, नहीं जानते तो जान लीजिए। तो हीमोग्लोबिन होता है ये आपका श्वसन में, ठीक है, सहायक होता है। बा नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि स्वस्थ मनुष्य एक मिनट में कितनी बार श्वास लेता है? तो स्वस्थ जो मनुष्य होता है एक मिनट में जो श्वास लेता है वो लेता है पंद्रह से अट्ठारह बार, सही जवाब आ होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मनुष्य की श्वास नलिका का निर्माण किससे होता है? तो उस मनुष्य की श्वास नलिका का जो निर्माण होता है वो होता है सी आकार के या फिर सी के आकार का उपस्थित से, ठीक है, उपास्थि से, उपास्थि से होता है सी आकार के, ठीक है, सी आकार का रहता है, जैसे कि अंग्रेजी का सी आकार रहता है। अगला है कि हृदय बना है किस चीज़ से? तो ध्यान रखेंगे हृदय जो बना है वो आपका बना है अनैच्छिक पेशियों द्वारा बना, बा नंबर सही जवाब। अगला रक्त के कार्य बताइए, जो ब्लड होता है इसके कार्य हैं, तो इसके कार्य जो है रोगों से सुरक्षा करना, ये होता है रक्त का कार्य, बा नंबर सही जवाब होगा।
ओके, क्या होता है? रक्त के कार्य बताइए। तो रक्त के कार्य में आप लोग लिखेंगे रोगों से सुरक्षा करना, बहुत सारी की जो बीमारियां होती हैं। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य में सामान्यतः हृदय धड़कता है प्रति मिनट कितनी बार? तो वहाँ पर सांस लेने की बात हो रही थी, यहाँ पर धड़कने की बात हो रही है। तो सामान्यतः मनुष्य का जो हृदय है वो प्रति मिनट जो धड़कता है वो बहत्तर से पचहत्तर बार धड़कता है। आ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि रक्त को हृदय से विभिन्न अंगों की ओर ले जाने वाली, ठीक है, कौन से हैं, मतलब कौन सी चीज़ है? तो रक्त को हृदय से विभिन्न अंगों की ओर ले जाने वाली जो है वो है धमनियाँ हैं। ये हमारे विभिन्न अंगों की ओर रक्त को, ब्लड को ले जाती हैं। अगला कि परिसंचरण संस्थान का अंग कौन सा नहीं है? तो परिसंचरण संस्थान का जो अंग नहीं है वो है गुर्दे, बाकी सभी हैं। दा नंबर सही जवाब। अगला है कि परिसंचरण तंत्र का प्रमुख अंग कौन है? तो परिसंचरण तंत्र का प्रमुख जो अंग है वो है फेफड़े, ठीक है, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि ऑक्सीजन, ठीक है, ऑक्सीजन युक्त रक्त प्रभावित होता है किसमें? तो ऑक्सीजन युक्त जो ब्लड है, खून है, प्रभावित हो, ठीक है, प्रवाहित, प्रवाहित मतलब कि बहता है धमनियों में। सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर कहाँ पर होता है बताइए कमेंट सेक्शन में फिर से। धमनियों में होता है, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका क्या हो जाएगा आ। ओके, तो आज की इस वीडियो में करीब करीब मैंने पचास से भी ज़्यादा क्वेश्चन और उसके उत्तर बताएं। मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे क्वेश्चन यहीं आएंगे, लेकिन कुछ क्वेश्चन जरूर परीक्षा में देखने को मिलेंगे। बाकी मैं आपको जो एक बहुत ही तगड़ी टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला था वो सुन लीजिए ताकि आपको समझ में आ जाए। जैसे कि ये क्वेश्चन है कि मनुष्य के शरीर में फेफड़ों की संख्या कितनी है, फिर क्वेश्चन है श्वसन क्रिया का प्रमुख अंग कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे आपको ऑप्शन दिए जाएंगे, ठीक है, तो आपको इसका उत्तर नहीं मालूम है। तो जिस भी प्रश्न के लास्ट में द नंबर पे जो लास्ट वाला ऑप्शन होगा, इनमें से कोई नहीं, इनमें से सभी, इस तरीके के जितने भी क्वेश्चन के ऑप्शन दिखेंगे उनमें आपको यही वाला सिलेक्ट करना है, क्योंकि ज़्यादातर यही क्वेश्चन सिलेक्ट मतलब कि सही होता है, ठीक है। तो आप ये तरीका अपनाइए और परीक्षा में आपके करीब करीब पंद्रह से बीस या फिर कभी-कभी पच्चीस से तीस क्वेश्चन भी इस प्रकार के आते हैं, जिन क्वेश्चनों के लास्ट में इनमें से सभी या फिर इनमें से कोई नहीं या फिर उपरोक्त में से सभी ऐसे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो जितने भी प्रश्न के ऑप्शन में ये दिया होगा इनमें से सभी या फिर इनमें से कोई नहीं, यही वाला आप सिलेक्ट करेंगे कुल मिला के दा वाला, तो आपको ज़रूर हेल्प मिलेगी। लेकिन जिन भी प्रश्नों का उत्तर आपको ना मालूम हो एकदम से, उन्हें में ये तरीका, ये जो तरी, एक ट्रिक है, ये अपनाएंगे, आपको काफ़ी ज़्यादा सफलता मिली, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को सफलता मिली इसमें, इसलिए मैं आपको भी बता रहा हूँ। बाकी मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद। चैनल को जरूर सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपका अपना ही चैनल success2u है, ठीक है।